दोस्तो आज हम बनाने जा रहे हैं सिर्के वाली प्याच आपने कई बार ये होटल में रेस्टूरेंट में खाई होगी तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और खाने की स्वाद को भी चार गुना बढ़ा देती है तो चलिए हम इने शुरू करते हैं अ हम पजस्केल काया शची प्याज यह मैंने छोटे साइज के प्याज लिए या है घ्टि यह तोड़ा सा मेंने कटके ववह ब्षूट लिया है लमेन इन घृज जिली लिए हैं अफिक श्यफ, मैंने चीने लिए हैं दाल चमक चांच में चांच में नमक लिया हैं और यह मैं मैंने एक काली मिर्च लिए है यह हमेरे पास पीसी हुई है आप साबुत काली मिर्च का भी उस कर सकते हो अब मैं प्याज में कट लगाऊंगी देखिए यह हमें पूरा नहीं लगाना है नीचे तक हमें ऐसे लगाना है देखिए और लगा के दिखाती हूं मैं यह कट लग चुके हैं और मैंने एक बरतन में यह आद अगलास पानी लिया है अम इसे थोड़े दे रुबा लूँगी मैं इसने अब इलाइची लांग और यह दाइची नहीं और हमें यह कटे वीच चुके अंदर इसमें काली मिर्च का पाउडर डाल रहे हैं अब साबुत काली मिर्च यूज़ कीजिए इसमें अब उबाल आने लगा है इसमें हम मैं चीनी डालूंगी इसमें नमक डालूंगी मैं इसे 2-3 मिनट उबालूंगी है अब इसमें मिल चुकी है और चुकु दरने अपना कलर छोड दिया है तो आम मैं फिलेम को बंद करती हैं वेसे चान लूंगी उन्याइक अब इसे मैं थोड़ी में थंडा होने दूंगी इसमें एक्वाण्य जो जार ले लिए एक तो इसमें जार में कट लगे हुए प्यार डाल दूंगी इसमें ये बीट रूट वाला पानी डाल दूंगी मैं गिरिंचे ले डाल दूंगी स्लाइस की हुई एक कप ये विनेगर डालूंगी मैंने वाइट विनेगर लिया है अब इसे हम ओवरनाइट रख देंगे देखिए 24 घंटे हो चुके हैं और प्याज मेरी तैयार हो चुकी है देखिए मैं आपको ये निकाल के दिखाती हूं देखिए ये हमारी प्याज गल चुकी है और इनमें पानी जा चुका है तो अब इने हम फ्रीज में श्टोर करके दस दिन तक रख सकते हैं और मैं फिर हाजरूंगी एक नई रेसिपी के साथ